जो आँख से हम देख रहे हैं वही सही होती है। अब हिंदू साथ हो या मुस्लिम साथ हो जब आ, जब आप बीतेगी ना तो आपको आपके आपको फिर एहसास होगा कि हमारे साथ होगा।
ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान से आए हुए आतंकवादी थे। तो पाकिस्तान से आतंकवादी आए हुए थे तो मस्जिद में छुपे हुए थे।
जी।
नारा कहाँ से लग रहा था? हिंदुओं निकल जाओ। आइए आइए कहाँ भाग रहे हैं? आइए आइए नहीं आइए जवाब दीजिए। इनकी औकात नहीं है कि ये वामपंथी रुक जाएं। वह भी Kejriwal कहाँ बोला? विधानसभा में। अगर इस तरह से पब्लिक प्लेस में आके बोलता ना, इतने जूते पड़ते कि सर में एक बाल नहीं रहता।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम इदरीस खान।
सर ये बताइए, खान साहब ये बताइए, जिस तरीके से वो बयान दिए थे अरविंद Kejriwal की जो क- the Kashmir files movie बनी है कश्मीरी पंडितों के ऊपर, झूठी मूवी है।
भाई ऐसा है, इसके बारे में हमको टिप्पणी नहीं, नहीं करना चाहते हैं।
अच्छा, जो पंडितों के साथ में हुआ था जम्मू कश्मीर में, अगर सही हुआ था वो?
अब अब देखिए, हम आप यहाँ खड़े हैं, हम यहाँ खड़े हैं, जो आँख से हम देख रहे हैं वही सही होती है।
हाँ।
अब हिंदू साथ हो या मुस्लिम साथ हो जब आ, जब आप बीतेगी ना तो आपको आपके आपको फिर एहसास होगा कि हमारे साथ होगा।
हाँ।
जब नहीं बीत रही तो आपको क्या पता।
मतलब एहसास होने के लिए बीतना पड़ेगा तभी एहसास होगा। जो उनके साथ में वहाँ जम्मू कश्मीर हुआ वो सच्चाई नहीं थी।
ठीक है, वो हमने ना देखा ना आपने देखा।
हाँ, लेकिन वहाँ के लोग तो देखिए, जम्मू कश्मीर के में लोग तो देखिए,
वहाँ भी लोगों के साथ सुना हिंदू साथ भी वो मुस्लिम साथ भी हुआ है, तो हमने नहीं देखा। हम क्यों टिप्पणी करें उसके बारे में?
अच्छा, हाँ, मतलब कि उनके बोलने का मतलब है कि हमने नहीं देखा तो टिप्पणी नहीं करनी चाहिए, सच्चाई मतलब कि इनके बोलने का मतलब है कहीं सच्चाई है या नहीं।
हमको नहीं करना चाहते टिप्पणी।
नहीं, इसी यही इस देश का दोगलापंथी है, ये दोगले लोग हैं, इसी वजह से हुआ वहाँ।
हाँ। हाँ।
इसी इन्हीं इसी इन्हीं यही Kejriwal जैसे दोगले लोग इस देश में है ना, जिसके वजह से वो कर ले जाते हैं कि वहाँ मुसलमान के साथ हुआ। मुसलमान के साथ हुआ तो जम्मू कश्मीर में कितने मुसलमान बाहर निकल गए? एक भी घर बता दे कोई। वहाँ ढाई सौ मस्जिद मंदिर तोड़ दिए गए। एक हिंदू बताइए जिसने एक पत्थर तोड़ दिया हो।
जी।
साढ़े सात सौ, साढ़े सात लाख लोग इसी दिल्ली में हैं। अच्छा एक बात बताइए, वहाँ के जो बहुसंख्यक हिंदू हैं वो क्या किए थे उनके साथ? अलग देश मांग रहे थे? नहीं ना। उनके साथ कोई अन्याय कर रहे थे? नहीं ना। उनके साथ कोई भाईचारा बना के रह रहे थे? बिल्कुल यह सत्य है। उस समय बिल्कुल उस फिल्म में दिखाया जा रहा है, ठीक साथ में रह रहे थे। क्या बिगाड़ा था? अगर तुमको अलग देश मांगना था तो तुम आके संसद संसद पे हमला करते। तुमको अलग देश मांगना था जम्मू कश्मीर सरकार से मांगते, सेना को मारते। हिंदुओं ने क्या बिगाड़ा था तुम्हारे साथ? तो गलबहियां मिला के यही गंगा जमुना जो शांति की बात करते हैं, ये ये भाड़, ये जो दोगले हैं, ये दोगले दोगला कर रहा हूं, यही दोगल, इन्हीं दोगलों की वजह से वो कर लेते हैं।
अच्छा,
अगर दोगले नहीं होते इस देश में, सारे लोग एक साथ होते साफ़ साफ़ पड़ोसी है, बगल में पड़ोसी बैठा हुआ है और वही बता रहा है कि यहाँ भी छुपा हुआ हिंदू, यहाँ भी छुपा हुआ हिंदू, यहाँ भी छुपा हुआ। समझिए भाई, अगर मान लीजिए कि ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान से आए हुए आतंकवादी थे, तो पाकिस्तान से आतंकवादी आए हुए थे तो मस्जिद में छुपे हुए थे। नारा कहाँ से लग रहा था? हिंदुओं निकल जाओ, आइए आइए, कहाँ भाग रहे हैं, आइए आइए, नहीं आइए, जवाब दीजिए।
अपना काम करो भाई आप नहीं हम नहीं हम नहीं हम क्या जवाब देंगे?
आप कह रहे थे बहुत सेकुलर बने हुए, आइए जवाब दीजिए।
नहीं आपसे कोई मतलब नहीं है। आप, आप, आप बात कीजिए हमने जो करना रख दिया।
हाँ हाँ, नहीं बोले हैं तो आइए जवाब दीजिए।
लड़ाई के मूड में
नहीं लड़ाई की बात नहीं है, सत्य है वो बोल रहा हूँ। अगर दम है तो काटिए मेरी बात को। आइए, सेकुलर बने हुए ना, काटिए।
देखिए ऐसा है कि अनकॉन्शियस आदमी जो होता है ना
बोलने का आपको भी राइट राइट है, बोलने का मुझको भी राइट है।
अनकॉन्शियस आदमी जो होता है जिसके पास
आराम से बात हो रही है, बस बात हो रही है।
प्यार से बोलिए, आप बताइए।
मैं उससे बात नहीं करनी
मैं फैक्ट पे बात करता हूँ, फैक्ट पे बात करता हूँ, आप टिकेंगे ही नहीं। इनकी औकात नहीं है कि ये वामपंथी रुक जाएं। वह भी Kejriwal कहाँ बोला? विधानसभा में। अगर इस तरह से पब्लिक प्लेस में आके बोलता ना, इतने जूते पड़ते कि सर में एक बाल नहीं रहता। उसकी औकात नहीं है, Kejriwal की औकात नहीं है कि पब्लिक प्लेस में आके, किसी की औकात नहीं है कि पब्लिक प्लेस में आके सीधा कह दे कि जम्मू कश्मीर में ये जम्मू कश्मीर फाइल गलत है। इसलिए कि 700 लोगों का 700 लोगों का इंटरव्यू लिया गया है। अगर Kejriwal, तुम कह रहे हो कि जम्मू कश्मीर झूठा है, तेरे माँ ने दूध पिलाया है, Kejriwal इस मंच से, मैंने यहाँ खड़ा होकर कह रहा हूँ इतने लोगों के बीच में, अगर कश्मीर फाइल झूठी है तो कोर्ट में चल, क्यों नहीं गया? तेरे माँ ने दूध पिलाया, तू तो आईआरएस रहा है ना, बड़ा अधिकारी रहा है देश का, ले जाओ कोर्ट में। जितने जम्मू कश्मीर के विरोधी हैं, जितने ये हैदराबाद का है, जितने लोग कहने वाले हैं, ले चलो कोर्ट में। है ना, गलत है तो किसी की गांड में औकात नहीं है, किसी की औकात नहीं है, जितने विरोधी हैं किसी की औकात नहीं है कि कोर्ट में चले जाएं। इसलिए कि कोर्ट में जाएंगे तो जलील होंगे और कोर्ट में जाएंगे तो ये मामला खुल जाएगा और तब वो हिंदुओं को न्याय मिलना शुरू हो जाएगा। इस यह दर्द है।
ठीक है, यहाँ पे ही भाई साहब, क्या नाम है आपका?
विशाल।
क्या बोलना चाह रहे हैं मैं ये बोलना चाह रहा हूँ, जब अभी भाई खान साहब थे वो बोल रहे थे कि हमने महसूस नहीं किया, तो हमें क्या पता वहाँ के कश्मीरों के पंडितों का, वो तो मुसलमानों के साथ में वहाँ हुआ है ये हरकतें।
सर सवाल क्या है आपका? सर बिल्कुल नहीं, मुसलमान ने बहुत गलत किया। मुसलमान, सारे मुसलमान गलत नहीं है, कुछ मुसलमान जैसे कि सर वो क्या नाम था उनका जो मूवी में टेररिस्ट दिखाए गए, कराटे और वो यासीन मलिक, यासीन मलिक।
ना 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 ना, मैं इसका खंडन करता हूँ कि सभी मुसलमान गलत नहीं होते। भाई साहब, सात लाख परिवार को निकालने के लिए सात लाख परिवार को घेर लीजिए तो कम से कम सत्तर लाख लोग चाहिए। इसका मतलब वहां सत्तर परसेंट लोग गलत हैं। कौन मस्जिदों से बोल रहा था?
यासीन यासीन मलिक को सह कौन दे रहा था?
एक व्यक्ति नहीं, पूरा सत्तर परसेंट जम्मू कश्मीर के लोग, हर मस्जिद से आवाज आ रहा था।
कांग्रेस, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, वहाँ की सरकार। तो सर साफ जाहिर सी बात है, इसमें बताने क्या है, कांग्रेस का हाथ रहा है हर जगह। आज वो आरोप और ये कर रहे हैं, उसमें अरविंद Kejriwal पॉलिटिकल माइलेज लेने की कोशिश कर रहे हैं और कुछ नहीं। उनको कौन मारे? वो तो खुल नक्सलवाद आतंकवाद है और क्या।
अरे वो तो बोल रहे हैं कि जो बीजेपी के गुंडे वो हमें मारने की कोशिश कर रहे थे, आए थे।
सर बीजेपी गुंडा नहीं, वो खुद गुंडे हैं। पूरा पंजाब उन्होंने गुंडापंथी से जीत लिया है। अगर हकीकत पे आ जाएंगे तो देख लीजिए क्या होगा। यूपी चल लें, वो बिहार चल लें एक बार।
उत्तराखंड चल रहे हैं एक बार पता चल जाएगा उनको।
अच्छा। क्या होगा ऐसा वहाँ पे? क्या लग रहा है वहाँ?
सर बिहार में ना बिहार गए थे ये। अभी तो इलेक्शन ही लड़ा लेकिन इनको पटना से मार के भगा दिया था। यूपी में कितने सीटों पे इनकी जमानत जब्त हो गई उत्तराखंड में इनकी जमानत जब्त हो गई। ये बस POLITICAL माइलेज लेने की।
तो दिल्ली में काहे ऐसा कर रहे हैं वो? दिल्ली के लोग क्यों समझ में नहीं आ रहा क्या दिल्ली के लोगों को?
सर दिल्ली के लोगों को फ्री चीज़ें पसंद है बस मैं यही कहना चाहता हूँ। फ्री की चीज़ें बस पसंद है और कुछ नहीं।
देश में पहली बार गुलाम हुआ था दिल्ली ग्यारह सौ इक्यानवे में।
हाँ।
दिल्ली पहला जगह है जहाँ गुलाम हुआ था। ये कुतुब मीनार ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज को किसने हराया जानते हैं क्यों? दिल्ली में अब समझिए Kejriwal है कौन मैं बता रहा हूँ। दिल्ली में कौन? हिंदू ही जाके एक बार पृथ्वीराज चौहान हरा के भेज दिए मोहम्मद गोरी को। दूसरी बार यहाँ के हिंदू ही जाके जयचंद जैसे लोग जाके उसको बुला के लाए और मोहम्मद गोरी के साथ मिल के लड़े Kejriwal जैसे लोग।
अच्छा।
और तब यह देश गुलाम हुआ पहली बार ग्यारह सौ बानवे में यह दिल्ली पहली बार गुलामी स्वीकार किया। कुतुब मीनार का क्या मतलब है जानते हैं उसका मतलब क्या है? मोहम्मद गोरी का गुलाम। मोहम्मद गोरी चला गया जीत के भारत माने दिल्ली पृथ्वीराज चौहान को हरा के। उसके बाद से वो अपना नौकर गुलाम जो था उसको यहाँ का राजा बता बना दिया।
अच्छा जी।
और उसने कुतुब मीनार खड़ा किया है कि मैंने यहाँ के हिंदुओं को हरा के मैंने ये मीनार खड़ा किया है।
अच्छा जी।
ये है दिल्ली।
अच्छा।
ऐसे ही लोग जो जाके जैसे जयचंद जैसा जयचंद जाके पहली बार यहाँ गुलामी करा दिया ऐसे ही लोगों के वजह से दिल्ली के वही वही लोग देखिए 40 से 45 परसेंट लोग अभी भी राष्ट्रवादी दिल्ली में हैं लेकिन बाकी लोग उसी मानसिकता के हैं जो Kejriwal का साथ देते हैं।
क्या नाम है आपका?
जी मेरा नाम मोहम्मद फिरोज़ है।
मोहम्मद जी ये बताइए जिस तरीके से अरविंद Kejriwal पहले द कश्मीर मूवी को मतलब कि झूठा साबित कर दिया उसके बाद जब फंस गए फंसते हुए दिखाई दिए फिर यू टर्न ले लिया। अब आम आदमी पार्टी का कहना है कि अरविंद Kejriwal को जान से मारने की कोशिश की जा रही है।
नहीं ऐसा को ऐसा कौन मार रहा है ऐसा नहीं मार रहा।
हाँ? अरे चिल्ला रहे हैं वो लोग बोल कि जान से मारने की कोशिश की जा रही है हमें तो।
नहीं नहीं। नहीं ये ऐसा कौन मार रहा है? मुख्यमंत्री सिक्योरिटी उनके साथ है ऐसा कोई ऐसा नहीं मारा करता कोई।
हाँ। अरे वो लोग बोल रहे हैं कि हमारे मुख्यमंत्री के दरवाजे के सामने जो बीजेपी के गुंडे हैं वो कैमरा तोड़ रहे हैं उनका गेट तोड़ रहे हैं अगर सामने आते तो उनको जान से मार दिया जाता था।
हाँ ऐसा नहीं। नहीं ये गलत तरीका है इनसे किसी चीज़ का हल नहीं है। जो बात रखनी है प्यार मोहब्बत से रखो भाई हमारी ये मांग है प्यार मोहब्बत से करो। लड़ाई दंगा या इस तरह की हरकत नहीं करनी चाहिए ये है मेरे।
हरकत नहीं करनी चाहिए। अच्छा ये बताइए जिस तरीके से कश्मीरी पंडितों को जम्मू कश्मीर से मार के निकाल दिया गया क्या वो झूठा था?
हाँ देखो मैं ये कहता हूँ ये ये, ग, ये गलत है नहीं ऐसा ऐसा करना चाहिए पर प्यार मोहब्बत से रहना चाहिए। है जी? अब ये जो पा, पास्ट में देखे ना पहले फ्यूचर पहले देखेंगे पहले क्या हुआ दुनिया में तो परेशान हो जाएगा। अब फ्यूचर के बारे में सोचो वो एक पुरानी बात हो गई। अब फ्यूचर के बारे में सोचो आइंदा के बारे में देश सब मिलजुल के रहो प्यार मोहब्बत से हिंदू मुस्लिम सब मिलजुल के चलो ये तो देश का भला होगा। अब इससे तो ये कहीं कहीं दंगे भी हो रहे हॉल में। तो मेरे राय में आइंदा जो है अपना प्यार मोहब्बत से सब मिल के चले और ये कश्मीर के साथ गलत हुआ था ये जो निकाला सही नहीं था।
अब क्या करना चाहिए?
हैं?
अब क्या करना चाहिए उनके साथ में?
अब अब क्या करना चाहिए? अब वो अपने खुशी से रहे, उनका साथ देना चाहिए और जो जो है डायरेक्टर फ़िल्म बनाए उसे भी उनकी मदद करनी चाहिए, देश के प्रधानमंत्री को भी उनकी मदद करनी चाहिए, उन्हें उनके घरों पे पहुँचाना चाहिए।
लेकिन अरविंद Kejriwal बोल रहे झूठे थे वो।
कौन झूठे थे?
वही जो कश्मीरी के ऊपर जो मूवी बना था वो बोल रहे झूठी मूवी है सब वो सच्चाई नहीं दिखाई गई उसके अंदर।
देखो मैं देखो मैंने तो वो देखी नहीं है।
हाँ।
अब जो है कश्मीर पे बनी, फिर सरदार कहेंगे हमारे पे बनाओ, फिर कुछ लगे गुजरात दंगे पे बनाओ, तो कहाँ कहाँ की फ़िल्में बनाते फिरेंगे। अब यह सब प्यार मोहब्बत से मिलजुल के रहो और देश को आगे बढ़ाओ, हिंदू मुसलमान, इससे कुछ होने वाला नहीं है।
अच्छा।
आपस से प्यार मोहब्बत से मिलकर देश को आगे बढ़ाओ।
हाँ।
मैं तो
अच्छा कहा जा रहा है कि बीजेपी सरकार फिर से हिंद जो कश्मीरी पंडित थे उनको बसाने की कोशिश की गई है। कैसा है क्या लगता है?
नहीं, अगर बसे तो महाराज क्या है आपस में, नहीं बसे तो उसमें हर्ज क्या है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें है।
बसना चाहिए। कोई दिक्कत नहीं है। सर यहाँ पे आ जाइए आप यहाँ पे आ जाइए। क्या नाम है सर आपका?
सुधीर,
सर ये बताइए अब एक नया माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है। पहले तो अरविंद Kejriwal जी ने जिस तरीके से Kashmir Files के पे बयान देकर फंस गए थे अब यू टर्न लिए उसके बाद नया मुद्दा निकाला जा रहा है सारी मुद्दों को भटकाने के लिए कि अरविंद Kejriwal को जान से मारने की कोशिश की जा रही है।
जान से मारना आन, अच्छा अरविंद Kejriwal उनका समर्थन करेंगे जो पूरे दिल्ली को एक मन एक साल बंधक बनाए, उनको आंदोलन करने का अधिकार है, ठीक ना। जिस आंदोलन में एक व्यक्ति जला दिया जाता है, एक महिला के साथ बलात्कार होता है, एक आदमी का हाथ पैर काट दिया जाता है, पूरे दिल्ली को सालों बंधक बनाया जाता है, जिसमें लाखों बेरोजगार लोग बेरोजगार होते हैं। दिल्ली के देश में महँगाई में उसका भी सबसे बड़ा योगदान है। जितने ये वामपंथी महँगाई की बात कर रहे हैं, उस समय कहाँ थे जब इस देश के सड़कों को, पूरे देश के कोने कोने में सड़कों को, आज महँगाई की बात कर रहे हो लेकिन उस समय महँगाई की बात नहीं कर रहे थे। जब पूरे देश के कोने कोने में जब बंधक बना दिया जाएगा देश देश के सड़कों को, तो महँगाई नहीं होगी। कितने लोग बेरोजगार हुए थे? चौदह लाख। जितने इस बॉर्डर पे फैक्ट्रियां हैं उसमें चौदह लाख कर्मचारी हैं जो चप्पल जूता बनाते हैं। एशिया की सबसे बड़ी फैक्ट्रीज वहाँ थी और वह इस आंदोलन से बची थी। उसके साथ अरविंद Kejriwal थे, सारे वामपंथी थे, पूरे देश के लोग थे, सब लोग थे। ये जितने, चाहे वो अखिलेश यादव हो, चाहे ममता,
लेकिन वो अपने आप को सुरक्षित महसूस क्यों नहीं कर रहे हैं दिल्ली में? बोल रहे हैं जान के जान से मारने की कोशिश की जा रही है उनको।
नहीं नहीं नहीं, वो एक पार्टी के कुछ कार्यकर्ता जाके वो आंदोलन करेंगे तो वो मारने चले गए, जो मारे उस पर कुछ नहीं कहना है।
हाँ। हाँ।
समझ रहे हैं? ये एक नैरेटिव सेट किया जा रहा है। यह दरअसल समझ रहे हैं कि देश, चूंकि यूपी बिहार के सत्तर परसेंट लोग रहते हैं दिल्ली में, उत्तर प्रदेश के चुनाव का परिणाम समझ में आ गया है, आने वाले समय में दिल्ली का चुनाव भी समझ में आ रहा है इनको।
हाँ। जी।
इनको जाना है गुजरात चुनाव में, वहाँ प्रधानमंत्री वर्सेज खुद करना चाहते हैं।
जी। अच्छा।
असली मकसद यह है, इसलिए वह देश के प्रधानमंत्री जो एक गरीब को जब अरविंद, देखिए दोनों के चरित्र में कितना बड़ा अंतर है। हमारे देश के प्रधानमंत्री जब कुंभ मेले में जाते हैं तो वहाँ जो सफाई कर्मचारी होते हैं ना, जो झाड़ू लगाता है, पोछा लगाता है, गरीब आदमी, उसको बिठा के उसके पैरों के धूल के और माथे लगाते हैं।
जी। हाँ।
कभी अरविंद Kejriwal को इस तरह से सामान्य आदमी, गरीब आदमी का का पैर छूते हुए देखे हैं?
हाँ, वो तो बोलते हैं सब ढोंग कर रहे हैं ये Modi जी।
हाँ, वो ढोंग करते हैं, ठीक ना। लेकिन यह जो करते हैं, है ना, चाहे सर्जिकल स्ट्राइक हो, एयर स्ट्राइक हो, माने देश के स्वाभिमान और सम्मान की बात जब भी आएगी वहां आपत्ति करना है। ये दरअसल बहुत बड़ा वामपंथी है। अब जित ये कहा जाता है ना कि हजारों गिरगिट मरे होंगे तब यह आदमी पैदा होगा। अरे इस इनके माँ बाप भी आज अपने आप को शर्मिंदा महसूस कर रहे होंगे, इसलिए कि भाई जम्मू कश्मीर फिल्म ही तो है, ठीक।
हाँ जी।
और फिल्म में
सवाल इसमें ये उठता है कि जब बीजेपी के कार्यकर्ता उनके गेट पर जाते हैं तो वो बोल रहे हैं कि जान से मारने की कोशिश की जा रही है। जब कश्मीरी पंडितों के साथ में ऐसा किया गया, उनको मार के भगा दिया गया, उनकी महिलाओं के साथ में रेप किया गया, वो उनको झूठा लगता है।
यही तो बात है। थे कहाँ की मारने चले गए वहाँ? अच्छा, इतने सारे लोग थे तो वहाँ कैमरे थे कि नहीं, मीडिया थी कि नहीं, तो कितने आदमी घर में घुस गए?
जी। जी।
अरे डर, ये भारतीय जनता पार्टी के युवा मोर्चा के कार्यकर्ता ले जाके गेट पे भगवा लगा दिए हैं।
अच्छा।
उनको असली चिढ़ है भगवा से।
भगवा से चिढ़ है। क्यों, ऐसा क्या है गया है?
हाँ, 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 तरी पूछना है, असली असली सेकुलर बताना है ना इस देश में।
अच्छा।
वो जैसे जम्मू कश्मीर में से ही नहीं, अब वह शुरू यही जम्मू कश्मीर की घटना कराएंगे पंजाब में, वहां से हिंदुओं के पलायन का प्लानिंग बना रहे हैं, इसीलिए उसको समर्थन कर रहे हैं जम्मू कश्मीर का कि पंजाब में वही घटना घटने वाली है।
अच्छा। अच्छा।
यह आदमी जितने देश के आतंकवादी हैं सबके साथ।